प्लीज सब्सक्राइब तू गोरी टूटोरियल यूट्यूब चैनल एड प्रेस्ट बैल आइकन शो दाट यूट गेट दोटिफिकेशन अफ यूवीडियो अफ टाइम अफ अपलोड आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं नूट्रिशन इन प्लांट इस पार्ट में हम लोग तो प्लांट के बारे में पढ़ेंगे कि प्लांट किसक्षण अपना फूर लेते हैं हम जानते हैं कि प्लांट चाहिवा अपना फूद भी बनाते हैं लेकिन कुछ ऐसे प्लांट कि उपताना चीनी ने It is the mode of picking food, mode means method, किस तरह से प्लांट अपना फूद लेते हैं, और प्लांट या अनिमल, कोई भी इतलब ऑर्गेनिजम अपना फूद किस तरह से लेता है, और उसे किस तरह से यूज करता है, बोदी में, that is called as nutrition. Now regarding the meaning of nutrients, अब nutrients क्या है, nutrients are the components of food, components means food में क्या-क्या चिज़ें प्रेजन होती हैं, जिसे हमने 6th class में पढ़ा था, कि food में प्रोटीन होते हैं, विनरल होते हैं, विटामीन होते हैं, फैट, कार्भोहिजित, यह अलग-अलग तरह के components हैं, जो हमारी बाडी के लिए ज़रूरी हो इन्हें हम nutrients बोलते हैं, इसलिए हमें अलग-अलग तरह का food खाना चाहिए, हमें अलग-अलग तरह के nutrients होते हैं, और nutrients में examples हमें जानते हैं, proteins हमारी bodybuilding food हैं, carbohydrate और fat के हमें energy मिलती है, minerals और vitamins भी हमारी body के function में health करते हैं, अब food किस तरह से हमें nutrients provide करता हैं, सारे organisms को food चाहिए, all living organisms need food, क्योंकि उन्हें energy की ज़रत है, उन्हें growth करनी है, develop होना है, इसलिए, और plants अपना food खुद बनाते हैं, this is a common observation, you can see here, इस diagram में भी हम देख रहे हैं, कि plants sunlight ले रहा है, carbon dioxide, water, minerals ले रहा है, और फिर खुद food produce कर रहा है, और animals जो हैं, वो या तो plant से food लेते हैं, या फिर वो दूसरे animals को consume करते हैं, plant अपना food क्यासे बनाता है, it needs raw materials, raw materials होता है, जैसे हम industry में कोई चीज़ बनाते हैं, तो हमें उसके लिए कुछ material होता है, जैसे use करके उस चीज़ को बनाया जाता है, that is called raw material, तो plants भी raw material लेता है, और वो raw material क्या है, carbon dioxide है, water है, minerals है, जो उसे अपने environment से मिलते हैं, now regarding the modes of nutrition, generally अगर हम बात करें, तो nutrition दो तरहां की होती है, पहला mode है nutrition का, that is called as autotrophic mode of nutrition, और दूसरा है heterotrophic nutrition, अब autotrophic क्या है, auto का मतलब होता है self, अपने आप, profit means process of taking food, ये वो mode है nutrition का, जिसमें organism अपना food खुद बनाते हैं, अपने आप, जैसे की green plants, then is heterotrophic nutrition, ये वो mode है nutrition का, जिसमें organism अपना food खुद नहीं बनाते हैं, but they take it, वो अपना food लेते हैं, दूसरे organism से लेते हैं, जैसे non green plants, सारे plants photosynthesis नहीं करते हैं, there are certain plants, जो कि दूसरे plants या दूसरे animals से भी अपना food लेते हैं, ऐसे animals हैं, animals के बाले में तो हम जानते हैं कि they are heterotrophic, यानि कि वो अपना food खुद नहीं बनाते हैं, अब autotrophic में हम जैसे देख सकते हैं कि green plants होते हैं, जो कि autotrophic mode है, जिनका nutrition का, यहां आप देख सकते हैं कि sun की energy लेते हैं plants, और energy लेने के लिए plant के अंदर एक green pigment होता है, that is called as chlorophyll, यह उसके सारे green parts में होता है, leaves में होता है, अगर stem भी green है, तो उसमें भी होता है, तो यह इसको use करता है, यह light energy को लेता है, और raw material जैसे carbon dioxide है, water है, minerals है, इन सब को use करके food बनाता है, तो यह autotrophic होता है, दूसरी पर हम heterotrophic nutrition के बारे में भी पढ़ेंगे इस chapter में, अब यहाँ पर जैसे आपने देखा होगा कि bread के ओपर कई बारी यह fungi हो जाती है, bread mold हो जाती है, यह जो organism है, यह अपना food खुद नहीं बनाते हैं, they are dependent on other organism for their food, ऐसे animals हैं, कोई भी animal अपना food खुद नहीं बनाता है, या त plants को consume करते हैं, ऐसे ही, कुछ एक plants हैं, जो की पूरी तरह से अपना food खुद नहीं बनाते हैं, और वो animals को भी consume करते हैं, insects को consume करते हैं, they are called insectivorous plants, इनके बारे में भी बढ़ेंगे हैं इस chapter में, और कुछ एक जो हैं, वो फंजाई, mushrooms वगएरा की form में भी, वो हमें दिखाई देती हैं, यह भी अपना food खुद नहीं बनाते हैं, so they are the different modes of nutrition, तो आज हमने जाना, there are two modes of nutrition in organism, पहला है autotrophic, जिसमे वो organism, animal या plant, sorry, only green plants, वो अपना food खुद बनाते हैं, और तूसरा mode है heterotrophic, जिसमे animal या plant, या fungus, कोई दिया organism है, वो दूसरे पे dependent है, food लेने के लिए, अपने आप उसे नहीं मनाता है, अगले पार्ट में हम लोग photo synthesis के बारे में पढ़ेंगे, thank you